ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं तुला राशी वालो हो जाओ तैयार तो कि अब आपको भगवान शनिदेव के अशिरवास से आठ जुलाई से चौधा जुलाई याने किन साथ दिनों में मिलने वाली ह बड़ी तूफानी खबर जा दोस्तो आपको बता दे भगवान शनिदेव के अशिरवास से आपके लिए आठ जुलाई से चौधा जुलाई याने किन साथ दिनों का समय बहुती अच्छा समय रहने वाला है जा दोस्तो इन साथ दिनों में भगवान शनिदेव के अशिरव पूरा देखें पिल्कुल भी इसी वीडियो को आप मिशना करें तो कि यह वीडियो आपकी राशी वालों के लिए बहुती बहुती बहुत पापोने रहने वाली हैं दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शनीदेव का सच्चे वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट स्बोक्स में जैश शनीदेव अवश्य लिखें जिससे भगवान शनीदेव का असिरवाद आपको शीद प्राप्त हो सकें तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा भगवान शनीदेव का असिरवाद से समय परिश्रम से सब कुछ हांसिल कर सकते हैं जिसकी आपने तमन्ना की है बड़े बुजुर्गों का इशने और आशिरवाद इस समय आपके जीवन की सबसे बड़ी पुंजी रहेगी घर परिवार के साथ समय व्यतित करने से मन बहुती प्रफुल लित रहेगा समय की गती आपके पक्ष में रहेगी शामाजी की दाइरा बढ़ेगा पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने से आपको यह समय राहत मिलेगी कोई बड़ा निवेस करने के लिए भी समय आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों साथे साथ यह समय महमा के आगमन से आव भगत में खुशनुमा समय व्यतीत होगा उपहारों का आदान प्रदान भी इस समय रहेगा आपका बजट भी बिगड़ सकता है परन्तु फिर भी परिवारिक खुशी के आगे यह नगड़ने रहेंगे युवा वर्ग अपने भविश्य संबंदी योजन के प्रती काफी गंभीर रहेंगे दोस्तों साथ साथ यह समय किसी समयलन या फिर समारों में जाने का आपको अवसर भी प्राप्त होगा तता संमान के साथ आपकी आव भगत भी रहेगी संतान संबंदी कार्य जैसे विभा नौकरी आदी कार्यों की योजनाए भी इस समय दोस्तों साती सात यह समय उर्जा जोस और उमंग से आप पणिपूर रहेंगे बच्चों के साथ धहरे रखते हुए आप वहवार करें जिससे वे आपके कायल हो जाएंगे के प्रिकार के खर्चों का भी यह समय है परन्तु आप मैनेज कर लेंगे अपनों के साथ मनोरंजन म के भी समय व्यतीत होगा दोस्तों साती सात यह समय परिवार के साथ हर सो लास के साथ व्यतीत होगा कहीं से कोई सुब समाचार भी प्राप्त होगा कार्रे कुसलता के दम पर आप वह उपलब्दी हांसिल कर लेंगे जिसकी कभी आपने तमन्ना की थी दोस्तों साती सात ध्य नुक्सान का सामना भी करना पड़ सकता है सभी गति विदियों में ध्यान केंद्रित रखना आपके लिए अति आवश्चक है आर्थिक कश्मकस भी रह सकती है कहीं भी धन संबंदी निवेस सोच समझ कर ही आपको करना है क्योंकि पैसा वापस मिलना बहुत मुश्किल रहेग विद्यारतियों को अपने प्रितियोगी परिक्षा संबंदी पड़ाही में अधिक ध्यान देने की आवश्चकता है दोस्तों साथे साथ यह समय सब कुछ ठीक रहते हुए भी आपको कहीं न कहीं रिक्तता का एहसास होगा और अगर मनन करेंगे तो इसकी वज़े कुछ भ कुछ प्रतिकूल हो सकती हैं फिजूल खर्ची से बचें तता घरेलू खर्च का संतुलित बजट बनाना भी आपके लिए अति आवश्चक हैं कोट केस संबंदित मामलों में कुछ अर्चने भी आ सकती हैं रिस्तेदारों के साथ वहवार करते समय आप साफधानी बढ़ते आपके मुह से कोई ऐसी बात निकल सकती हैं जिससे संबंद खराब होने की भी आशंका है इसलिए आपको अपने गुस्से वे आवेस पर जरूर निंतन करना चाहिए किसी पर अत्यादिक भरोसा या विश्वास करना नुकसान दायक हो सकता है बहतर होगा कि आप अपने नि आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरण में आपसी तालमेल वे समान जस बना रहेगा प्रेम संबंदों में एक दूसरे की भवनाओं को शमजना अति आवशक है पती पतिनी के बीच कुछ इस समय नोकजों की भी संबव है प्रशंग बदनामी वे अ प्यस का कारण बन सकते हैं इसलिए थोड़ा सावधान रहें साति साथ कामकाज में चल रही सितिलता का प्रभाब परिवारिक जीवन पर आप ना पढ़ने दें जीवन साती तथा बच्चों का पूर्ण सहयोग आपको प्राप्त होगा दोस्तों साति साथ यह समय परिवार और एक शुक्षांती बनी रहेगी शंतान की शिक्षा वे केरियर संबंदी गती विदियों में आप सहयोग दे पाएंगे घर परिवार में आपसी सोहर्द तथा प्रेम बना रहेगा विपरीत परिस्तितु के कारण प्रेम संबंदों के उजागर होने की भी इस समय संभव की करें तो यह समय नौकरी शिक्षा और कारोबार में जादा महनत और परिश्रम की आवश्चकता हैं कार्रे विष्तार संबंदी किसी भी योजना को कार्रे रूप में पर्णित करने से पहले अच्छी तरह विचार विमर्स आप अवश्चकरें नौकरी पेसा व्यक्ति भ इस समय यह ध्यान रखना आवश्चक है कि कहीं आपके ट्रेड शीक्रेट्स लीक तो नहीं हो रहें पार्टनर्शिप संबंदी वेपारिक गतिविद्यों पर नजर रखें किसी प्रकार का दोका हो सकता है दोस्तों साथी साथ यह समय कर छितर में कौन्टिटी के चक्कर में क्वालिटी के साथ किसी प्रकार का समझोता आप ना करें कोई बड़ा ओर्डर आपके हाथ से निकल सकता है या फिर डील भी कैंसिल हो सकती है नौकरी पेसा लोगों के लिए नौकरी में बौस वे अधिक शरकारी आपके काम से काफी संतुष्ट रहेंगे पदोननिती की भी संभव ना है नौकरी में मनौवांचित उपलब्दी मिलने के इस समय आसार है जिससे आपको खुसी का बहुत अनुभव होगा शाति-शात मशीनरी नई तकनीकी आदी का प्रियोग सफल रहेगा लंबि चल रहे कोट केस संभंदी मामलों के पूरा होने का समय आ गया है शरकारी शेवारत व्यक्ती किसी उल्यन में भी पढ़ सकते हैं दोस्तों साथ यह समय वैपार में नई पार्टियों तथा नई लोगों से व्यवसाइक संभंद इस्थापित करने से पहले सोच विचार आप अवश्य करें किसी की बातों में आकर आपका अहित भी हो सकता है नोकरी में से करमी आपके विरुद उच अधिकारियों के भी कान भर सकते हैं इसलिए आप थोड़ा सावधान भी रहें दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय मौसमी बीमारियों से सतर्क रहना आवश्चक है अपनी दिन्चरिया एक दम सुवेवस्तित रखें घर के बड़े बुजुर्गों को स्वास्त संबंदी परिसानिया रह सकती हैं स्वास्त संबंदी लापरवाही बिल्कुल आप ना बरतें दोस्तों साथ साथ यह समय स्वास्त में छोटे मोटे उतार चड़ाव रहेंगे परन्तु थोड़ी सी सावधानी आपको स्वास्त रखेगी यूँ तो स्वास्त ठीक रहेगा लेकिन किसी पुरानी बीमारी के प्रती सचेत रहने की आपको अति आवश्चक्ता है दोस्तों साथिसाथ आपको अपने स्वास्त को और भी अच्छा रख इगाँ